Cause I just wanna go, go, go to the deep end. I just wanna go.
आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स मेरे पास है सैमसंग का गैलेक्सी A04 और मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं इसी फोन की top 35 tips and tricks और बेस्ट अमेजिंग हिडन फीचरों के बारे में, जो कि काफी ज्यादा यूनिक फीचर होने वाले हैं, काफी यूजफुल फीचर रहेंगे। अगर आपको उन सभी के बारे में जानना है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए फ्रेंड्स बिना टाइम वेस्ट करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको कॉल बैकग्राउंड का एक काफी ज्यादा अमेजिंग फीचर देखने को मिल जाता है। उसको चालू करने के लिए आपका जो डायलर रहेगा वो ओपन कर लेना है, थ्री डॉट पर क्लिक करके चले जाना है सेटिंग में। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कॉल बैकग्राउंड। जब आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको बैकग्राउंड का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ आपको फोर वीडियोस देखने को मिल जाएंगे, जो कि कुछ इस तरह से आपको वीडियो आने पर शो हो जाएगा। जैसे कि अगर आप इसको लगाना चाहते हो तो कॉल आने पर इस तरह से शो होगा। इसके बाद यहाँ पर एक ये वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा, अगर चाहे तो इसको लगा सकते हो। एक और अच्छा ये फीचर मिल जाता है, आप चाहें तो अपनी गैलरी से भी किसी वीडियो को सेलेक्ट कर सकते हो। इसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ प्लस का आइकन देखने को मिलेगा, इस पर जाना है और यहाँ पे जाने के बाद आप आ जाएंगे गैलरी में। एल्बम पर क्लिक करने के बाद वीडियो वाले फोल्डर में चले जाइए, किस वीडियो को रखना चाहते हैं कॉल बैकग्राउंड के लिए उस पर सेलेक्ट कीजिए। और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे एक और अच्छा फीचर मिल जाता है ट्रिम करने का, जैसे कि वीडियो को कहीं से भी आप लगा सकते हो। इसके लिए आपको सीजर का एक आइकन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरह से इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। आप इसको कहां से रखना चाहते हो उसको सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे आपको डन कर देना है। डन करेंगे ये वीडियो ट्रिम हो जाएगा। ट्रिम होने के बाद आप इसको कॉल बैकग्राउंड के लिए ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे ट्रिम होने देते हैं, आगे आपको दिखाएंगे कैसे ये आपको शो होने वाला है। जैसे कि देख सकते हैं ट्रिम हो चुका है। अब आप देख सकते हो कॉल बैकग्राउंड में ये वीडियो भी आपका इस तरह से शो हो जाएगा। चाहे तो वीडियो लगा सकते हैं, किसी फोटो वगैरह को रखना चाहते हो तो आप वो भी रख सकते हो। इस फोन के अंदर कॉल रिकॉर्डिंग का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। तो यहाँ से एक स्टेप वापस आ जाइए, रिकॉर्ड कॉल का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है। चालू करने के लिए ये ऑप्शन इनेबल कर दीजिए। दो और अलग तरीके से कॉल रिकॉर्डिंग को कर सकते हैं। एक तो अननोन नंबर की ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्ड, मतलब जो फोन के अंदर नंबर सेव नहीं होंगे केवल उनकी ही कॉल रिकॉर्ड को करना चाहते हो तो यहाँ से इस ऑप्शन को चालू कर दीजिए। तो उन नंबर की केवल कॉल रिकॉर्ड चालू होगी जो कि फोन के अंदर नंबर सेव नहीं होगा। अब आप चाहते हो दो चार नंबर की ही केवल कॉल रिकॉर्ड हो जाए इस फोन के अंदर, तो इसके लिए यहाँ पर क्लिक कीजिए। यहाँ नंबर पर जाइए, नंबर पर जाने के बाद कॉन्टेक्ट में चले जाइए, यहाँ से नंबर को सेलेक्ट कीजिए जिस किसी की भी चाहते हो कॉल रिकॉर्डिंग को करना, और सेलेक्ट करने के बाद डन कर दीजिए। तो यहाँ पे नंबर ऐड हो जाएंगे, उनकी कॉल रिकॉर्डिंग हो जाएगी। दो स्टेप वापस आ जाइए, यहाँ पे इस फोन के अंदर आपको स्मार्ट कॉल के भी ऑप्शन मिल जाते हैं, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा आंसरिंग एंड एंडिंग कॉल का एक ऑप्शन। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीड कॉलर नेम अलाउड। अगर आप इसको इनेबल कर दोगे तो आपका फोन अगर ब्लूटूथ से कनेक्टेड होगा या फिर ईयरफोन आपके फोन में लगी हुई होगी तो आपका फोन उस कॉल वॉल्यूम के लिए बोलेगा कि मतलब इस नंबर से आपकी कॉल आ रही है। जैसे कि आपका नाम है, आ, मैं अपना ही नाम बता देता हूं, जैसे कि मेरा नाम पवन है और मेरे नाम से नंबर सेव होगा तो मेरा फोन बोलेगा कि इस नाम से आपकी कॉल आ रही है। तो ये आप समझ सकते हो ब्लूटूथ कनेक्टेड पे आप समझ में आओगे कि किसकी कॉल आ रही है। आपकी बाइक वगैरह पर काफी अच्छे से काम आने वाला है। अगर डिस्टर्ब वगैरह हो जाते हैं आप बाइक चलाते टाइम तो या फिर आप ब्लूटूथ से कनेक्टेड रहते हैं तो ये आपको काफी यूजफुल फीचर होने वाला है।
नीचे की ओर देखने को मिलेगा आंसरिंग ऑटोमेटिकली। अगर इस ऑप्शन को चालू करेंगे तो ये भी आपके ब्लूटूथ डिवाइस से और ईयरफोन कनेक्टेड से ही काम आएगा। दोनों में से कोई सा कनेक्टेड होगा, ऑटोमेटिक दो सेकंड के अंदर कॉल ऑटोमेटिकली आंसर हो जाएगी। चाहे तो इसको रख सकते हो चालू, नहीं तो इस मेरे हिसाब से इसको बंद ही रहने दीजिए। नीचे की ओर आपको ऑप्शन मिल जाता है वॉल्यूम आपसे आंसर करने का एक ऑप्शन, जैसे कॉल को आंसर करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको अप बटन दबाना है, कॉल आते टाइम आपकी कॉल आंसर हो जाएगी। अगर कॉल को डिस्कनेक्ट करना चाहते हो तो पावर बटन को प्रेस करा के डिस्कनेक्ट कर सकते हो, अगर इस फीचर को चालू करोगे तब। तो ये फीचर आपके कॉल में काम आने वाले हैं, अपने हिसाब से इनका आप यूज कर लीजिए। अगर चाहते हो करना कॉल वॉल को आंसर तो ये आपको अच्छे यूजफुल फीचर मिल जाएंगे। इस फोन में जो पावर बटन आपको देखने को मिलता है, इससे आप डबल प्रेस कराने पे कैमरे को ओपन करा सकते हो। तो कुछ इस तरह से आपको दो बार प्रेस करना है, आपका कैमरा एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। अगर इसकी जगह लगाना चाहें फ्लैश लाइट को तो फ्लैश लाइट भी सेट कर सकते हैं, किसी ऐप्स को सेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको इसके लिए जो पावर बटन है इसको प्रेस एंड होल्ड करना होगा, साइड जो की है उस पर सेलेक्ट करना होगा और ओपन ऐप पर यहाँ क्लिक करना होगा। तो इसके बाद सेटिंग आइकन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ से अब आप देख सकते हो जो ऐप्स आपको देखने को मिल रहे हैं उनको ऐड कर सकते हो। अगर फ्लैश लाइट को रखना चाहते हो तो यहाँ सेलेक्ट कर दीजिए तो आपकी फ्लैश लाइट सेट हो जाएगी। अब फ्लैश लाइट को ऑन करने के लिए दो बार पावर बटन को प्रेस कीजिए, अब आप देख सकोगे आपकी फ्लैश लाइट ऑन हो चुकी है। तो पावर बटन प्रेस कराइए तो आपकी फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी। तो इस तरह से फ्लैश लाइट को भी आप पावर बटन से ऑन कर सकते हो। ये काफी यूनिक फीचर रहता है। किसी और भी ऐप्स को यहाँ पर लगाना चाहें तो वो भी लगा सकते हैं, जो कि यहाँ आने के बाद सेटिंग में जाने के बाद जिस किसी भी ऐप्स को आप सेलेक्ट करेंगे वो सेट हो जाएगा। जैसे कि मैंने आप क्रोम सेलेक्ट कर दिया है, पावर बटन को दोबारा प्रेस करने पे आप देख सकते हो डायरेक्टली क्रोम ब्राउजर ओपन हो जाएगा। तो ये काफी यूनिक फीचर इस फोन के अंदर अब आपको देखने को मिल जाएंगे। इस फोन की स्क्रीन को आप डबल टैप कर ऑफ कर सकते हो, डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन कर सकते हो। इस फीचर को चालू करने के लिए फ्रेंड्स आपकी जो फोन की सेटिंग रहेगी उसमें जाना होगा। स्क्रॉल डाउन करके नीचे की ओर आ जाइए, आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा एडवांस फीचर। इस ऑप्शन पर क्लिक कीजिए, जेस्चर एंड मोशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ आप देख सकते हो तीनों ही ऑप्शन मेरे इनेबल हैं, तो दोनों ही आपको तीनों ही ऑप्शन इनेबल कर देने। तो डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन कर पाओगे, डबल टैप करके स्क्रीन को ऑफ कर पाओगे। यहाँ पे एक और ऑप्शन मिलेगा जो कि रहेगा टर्न ओवर टू म्यूट का। अगर ये ऑप्शन इनेबल रहेगा तो आपके फोन पे कोई भी कॉल्स वगैरह आती है, आप उसको जैसे ही सीन करेंगे वो कॉल आपकी म्यूट हो जाएगी, मतलब फोन में से जो रिंग होती है वो आना बंद हो जाएगी। जैसे ही फेस के सामने अपने फोन लेके आएंगे तभी ऐसा ये होने वाला है। तो इस तरह से आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आप डुअल ऐप्स को भी बना सकते हैं। डुअल एप्लीकेशन बनाने के लिए फ्रेंड्स फोन की जो सेटिंग रहेगी उसमें चले जाइए। स्क्रॉल डाउन करने पर आपको एडवांस फीचर में फिर से जाना है, डुअल मैसेंजर का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करने के बाद जो भी ऐप्स आपको यहाँ नजर आते हैं उनका आप डुअल ऐप्स इस फोन में बना पाओगे। एक स्टेप वापस आने के बाद यहाँ पे स्क्रीनशॉट का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। जब आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं आपको, जैसे कि अगर आपको ये वाला ऑप्शन इनेबल होगा तो आपका कोई भी एडिट किया हुआ इमेज होगा स्क्रीनशॉट का, वो ओरिजिनल वाला डिलीट हो जाएगा। इसको यहाँ से चालू कर देते हैं, तब ऐसा होने वाला है। यहाँ पे हाइड नेविगेशन बार का ऑप्शन मिलेगा, अगर ये इनेबल होगा तो स्क्रीनशॉट जब आप लेंगे तो नीचे बटन देखने को मिल रहा है, ये आपके गायब हो जाएंगे। इस फोन में स्क्रीनशॉट आप तीन अलग अलग तरीके से ले सकते हैं। तो मैं आपको बताऊं, volume down button and power button आपको प्रेस करना है तो आप स्क्रीनशॉट ले पाएंगे। इस फोन में प्रेस एंड होल्ड नहीं करना है, दोनों बटनों को एक साथ पकड़िए और प्रेस कर दीजिए, प्रेस करके छोड़ देना तो आप इस फोन में स्क्रीनशॉट को ले पाएंगे। इस फोन में आप लॉन्ग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, इसके लिए आपको लॉन्ग स्क्रीनशॉट एरिया में जाना है और इसके बाद एक नॉर्मल स्क्रीनशॉट को क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको यहाँ एक आइकन नजर आ जाएगा। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो ये लॉन्ग हो जाएगा। और लॉन्ग करना है तो इस पर ही क्लिक कीजिए, फिर से लॉन्ग करना है और इस पर क्लिक कीजिए तो ये लॉन्ग हो जाता है। अगर आप उस फोन में क्रॉप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो आप वो भी ले सकते हो। इसके लिए आपको ये ही बटन प्रेस करने हैं दोनों ही एक साथ और इस आइकन पर क्लिक कर देना है तो ये सेलेक्ट हो जाएगा कुछ इस तरीके से। अब इसको कितना लॉन्ग करना है, यहाँ से कितना क्रॉप करना है, इसको सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आइकन वगैरह देख सकते हो, यहाँ पे कुछ इस तरह से दिखा सकते हो। इसका पेंसिल का आइकन कलर चेंज कर सकते हो, ये सब ऑप्शन मिलेंगे। तो यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए जो भी अच्छा लगे। और यहाँ पे अब आप देख सकते हो कुछ इस तरह से ही देखने को मिल जाएंगे। तो इस तरह से आपको एडिट का भी ऑप्शन यहाँ मिल जाएगा। सेव करने के लिए इस आइकन पर क्लिक कर सकते हैं, शेयर यहाँ से कर सकते हैं, ये ऑप्शन आपको अवेलेबल हो जाते हैं। इस फोन के अंदर फ्रेंड्स आपको डार्क मोड का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। इसके लिए आपको चालू करना है तो यहाँ पे कंट्रोल सेंटर के लिए ओपन कीजिए, साइड कीजिए, डार्क मोड देखने को मिलेगा, इस पर टैप एंड होल्ड कीजिए। यहाँ पे कुछ सेटिंग आपको कराने वाला हूँ, तो यहाँ पे आने के बाद ये ऑप्शन को चालू करके आपको सनसेट टू सनराइज वाले ऑप्शन को चालू करना है। तो दिन में ऑटोमेटिक डिसेबल रहेगा, जैसे ही आपका डे होगा मतलब नाइट होगा वैसे ही ऑटोमेटिक इनेबल हो जाएगा। तो ये ऑप्शन आपको जरूर से चालू करना है। दिन में आपके काम आने वाला नहीं है, डार्क मोड रात में यूज करना अच्छा रहता है, तो ये डार्क मोड को आप यहाँ से चालू कर सकते हो। अगर इस फोन में एमोलेड मिलता तो हो सकता है दिन में आप यूज करते तो अभी आपको फायदा मिलता है, क्योंकि उससे बैटरी काफी ज्यादा कम ड्रेन होती है। अब इसके बाद इस फोन में आपको आई कंफर्ट का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है, उसको भी आप सेम इसी तरीके से सेट कर सकते हैं। साइड कीजिए, आई कंफर्ट यहाँ देखने को मिलेगा, इस पर टैप एंड होल्ड कीजिए। इसके बाद आपको यहाँ से इसको चालू करना है। स्क्रीन की जो लाइटिंग है उसको अपने हिसाब से टेम्परेचर को रख सकते हैं, कितना ज्यादा आप वार्म करना चाहते हैं, कितना कूल करना चाहते हो। यहाँ पे ये काफी अच्छा फीचर देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे ऑलवेज पर सेलेक्टेड है, इस पर सेलेक्ट करने के बाद सनसेट टू सनराइज के लिए सेट कर सकते हैं, नहीं तो अपने हिसाब से टाइमर को रखना चाहते हैं तो कस्टम पर क्लिक कीजिए। टाइमर यहाँ पर किस टाइम का स्टार्ट होना चाहिए, किस टाइम का एंड होना चाहिए, उसको आप सेट कर सकते हो। तो ये काफी यूनिक फीचर आपको इस फोन में आई कंफर्ट के जरिए मिल जाएगा। इस फोन में आपको थ्री बटन नेविगेशन देखने को मिलते हैं। अगर आप चाहें इनको हटा सकते हैं, जैसे नेविगेशन को सेट कर सकते हैं। इसके लिए फोन की सेटिंग में जाइए, इसके बाद यहाँ पे देखने को मिलेगा डिस्प्ले, इस ऑप्शन पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आने के बाद स्क्रॉल डाउन करने पर देखने को मिलेगा नेविगेशन बार। इस पर क्लिक करने के बाद आपको स्वाइप जेस्चर के लिए सेलेक्ट कर देना। तो यहाँ पे आपके बटन गायब हो जाएंगे, जैसे नेविगेशन सेट हो जाते हैं। लाइन नजर आएगी, चाहे तो इसको भी हटा सकते हो। इसके लिए इस ऑप्शन को चालू कर देने के बाद आप लाइन को भी गायब कर सकते हो। इस तरह से इस फोन में नेविगेशन बार को भी आप सेट कर पाएंगे। कंट्रोल पैनल का जो कलर आप देख रहे हो इस समय ब्लू है, आप चाहें तो उनको बदल सकते हो। इसके लिए आपको टू फिंगर से पिंच इन करना है स्क्रीन पर। यहाँ देखने को मिलेगा आपको वॉलपेपर एंड स्टाइल का ऑप्शन, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे कलर पैटर्न देखने को मिल जाएगा। इस पर जब आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे बहुत सारे पैटर्न आपको देखने को मिलेंगे कलर के, जिनको आप रख सकते हो। जो भी कलर लगाना है सेलेक्ट करने के बाद देख सकते हो ये कलर चेंज हो चुके हैं आपके। इस तरह से ये देखने को मिलेंगे। जो भी वॉलपेपर के अंदर कलर अवेलेबल होंगे वो सभी यहाँ पे अवेलेबल मिल जाएंगे, जो कि आप इनमें लगा सकते हो। जैसे कि अब आप देखोगे या मैंने अप्लाई कर दिए तो ये कलर आपके चेंज हो जाएंगे। तो इस तरह से आप कलर को भी यहाँ पे बदल सकते हो। तो देख सकते हैं चेंज यहाँ पे हो चुका है। तो अपने हिसाब से जो भी कलर रखना चाहे यहाँ आके रख सकते हो।
लॉक स्क्रीन वॉलपेपर को आप बदलना देखना चाहते हो, ऑटोमेटिकली चालू होना चाहिए आपके या फिर बंद होना चाहिए, तो उसके लिए आपको वॉलपेपर सर्विसेज पर यहाँ क्लिक करना होगा। लॉक स्क्रीन वॉलपेपर सर्विसेज, इस पर क्लिक करने के बाद डायनेमिक आपको यहाँ पे लॉक स्क्रीन के लिए सेलेक्ट करना होगा और सेटिंग में जाना होगा। किस टाइप की लॉक स्क्रीन को सेलेक्ट करना चाहते हो यहाँ पर क्लिक कर लीजिए, उस टाइप की लॉक स्क्रीन आपको शो कराई जाएंगी, जैसे कि डॉग्स, एलिमेंट्स और आपके प्लांट्स वगैरह बहुत सारी कैटेगरी हैं जिसको भी आप फॉलो करते हैं उसी टाइप की लॉक स्क्रीन पे आपको वॉलपेपर दिखाए जाएंगे, जो कि स्क्रीन ऑफ करने पे ऑन करते हो तो हर बार में चेंज होकर आपको वॉलपेपर देखने को मिलता रहेगा। यहाँ से इस ऑप्शन को जरूर से चालू कीजिए, जो कि आपके मोबाइल डेटा से ये अपडेट हो जाएंगे और नए नए वॉलपेपर आपको देखने को मिलते रहेंगे। यहाँ आप देख सकते हो मेरा नाम यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा, Pawan Tech News देख सकते हो, चैनल का नाम आपको शो हो रहा है। इस तरह से आप नाम वगैरह या फिर नंबर वगैरह लगाना चाहते हो लॉक स्क्रीन के लिए तो वो लगा सकते हो। इसके लिए सेटिंग में जाइए, सेटिंग में जाने के बाद आपको लॉक स्क्रीन पर सेट यहाँ पे क्लिक करना होगा। सिंपल इस पर क्लिक कीजिए, यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन। जब आप इस पर क्लिक करते हो यहाँ पे आप नंबर डाल सकते हो, अपना नाम डाल सकते हो या कोई भी मैसेज स्क्रीन के लिए आप शो करा सकते हो। इस तरह नंबर डाल सकते हैं, यहाँ पे डन कर दीजिए। तो अब आप देखोगे लॉक स्क्रीन पर आपको ये नंबर शो हो जाएगा, जैसे कि अब आप देख सकते हो। तो जो भी मर्जी चाहे मैसेज नंबर यहाँ पर जो चाहे आप वो लगा सकते हो। इस तरह से आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा। एक स्टेप वापस आने के बाद आपको बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी का एक ऑप्शन मिलेगा। जब आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ से आप फेस लॉक के लिए ऐड कर सकते हैं इस फोन के अंदर। अगर आपको इस फोन में ऐप लॉक वगैरह सेट करना है, ऐप्स को हाइड करना है, इन सभी के बारे में जाना है तो मेरे चैनल पर इस पर आपको मिलेगी इस फोन की ही प्ले लिस्ट A04s की, जिसमें आप जाके ये सब चेक कर सकते हैं इस फोन में कैसे ऐप लॉक करना है, कैसे हाइड कर सकते हैं, क्या क्या और सेटिंग आपको देखने को मिल जाती है, ये सभी आपको उस वीडियो के अंदर पता चल जाएगा। और मैं अभी आपको बता दूं, स्क्रीन लॉक सेट करने के लिए आपको लॉक स्क्रीन पर सेलेक्ट करना होगा और यहाँ से आने के बाद सिंपल आपको यहाँ सेलेक्ट करना है और अपनी स्क्रीन लॉक जो भी रखना चाहते हैं, स्क्रीन पैटर्न पिन, वो यहाँ आके आप रख सकते हो। इस फोन में आपको एक ऐसा फीचर देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगा, जो कि रहेगा आपका सेव एंड इमरजेंसी के अंदर। इस फोन में जो आपका वॉल्यूम डाउन बटन है, इससे किसी ऐप्स को भी आप एक्सेस कर सकते हो और पावर बटन से मैंने आपको बता ही दिया था और आपसे आप कॉल को आंसर कर सकते हो। चलिए आपको बताऊं वॉल्यूम डाउन बटन से आप क्या क्या लगा सकते हो। इसके लिए फोन की सेटिंग में जाइए, स्क्रॉल डाउन कीजिए, नीचे की ओर आइए, आपको देखने को मिलेगा एक्सेस सेलिब्रिटी, इस पर क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा एडवांस सेटिंग। एडवांस सेटिंग में जब आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो, देखने को मिलेगा आपको साइड एंड वॉल्यूम अप की। जब आप इस पर क्लिक करते हो आप की से क्या रखना चाहते हो यहाँ पे वो ऑप्शन मिल जाएंगे सभी, जिनमें से रखना चाहो यहाँ से रख सकते हो। यहाँ पे कलर का बहुत सारे ऑप्शन है, जो भी रखना चाहें यहाँ पे आप क्लिक करके आप सेट कर सकते हो। इस तरह से आपको वॉल्यूम डाउन का भी ऑप्शन मिलेगा। डाउन पे क्या लगाना चाहते हो यहाँ पे वो भी ऑप्शन अवेलेबल है, क्या रखना चाहते हैं यहाँ पे आप आके सेलेक्ट कर लीजिए। इस तरह से आपको टाइम का एक्शन भी है, कितने सेकंड का ये होना चाहिए, दस सेकंड, बीस सेकंड, तीस सेकंड और एक मिनट, दो मिनट, इनका अपने हिसाब से आप रख सकते हो। जो भी रखना है अपने टाइमर आपको सेट कर लेना है। अगर टॉक बैक वगैरह आप ऑन करना चाहते हो तो यहाँ पे वो मिल जाएगा, इस पर क्लिक करके टॉक बैक को ऑन कर सकते हो। अगर चालू हो गया उसको बंद करना है तो जैसे कि मैं आपको बता दूं, ये अलाउ कर दिया मैंने इसको। अब इसको बंद करने के लिए सिंपल आपको अपना फ़ोन टू फिंगर से यूज़ करना होगा। तो क्लोज करेंगे हम पहले यहाँ से और इसको क्लोज कर देते हैं। अब आपको अपना फ़ोन टू फिंगर से यहाँ पे यूज़ करना होगा। टू फिंगर से यूज़ करेंगे तभी आपका फ़ोन चलेगा। आप सिंगल सिंगल से यूज़ करेंगे तो यहाँ पे डबल टैप करने पर आप इसको ऑफ भी कर पाओगे। इस तरह से आप इस टॉक बैक को ऑन और ऑफ कर सकते हो।
इस फोन के अंदर पॉपअप विंडो जैसे और मिनी विंडो जैसे सारे फीचर आपको मिल जाते हैं। तो उसके यूज़ करने के लिए जैसे कि अगर आप यूट्यूब के अंदर है, यूट्यूब के अंदर साथ साथ आप किसी और भी ऐप्स को यूज़ करना चाहते हो तो इस ऐप्स को क्लोज कीजिए, इस तरह से टैप एंड होल्ड कीजिए। यहाँ पर रिसेंट ऐप्स को निकालने के बाद आइकन पर क्लिक कीजिए उसी ऐप्स के, और यहाँ स्प्लिट स्क्रीन का एक ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। तो आपकी फ़ोन की जो स्क्रीन है वो स्प्लिट स्क्रीन में चली जाएगा, मतलब दो स्क्रीन आपकी ऑन हो जाएंगी। नीचे की साइड आप किसी और भी ऐप्स को यूज़ कर सकते हो, जैसे कि मैंने क्रोम को ओपन कर लिया है, ऊपरी साइड देख सकते हो यूट्यूब ओपन है और नीचे की साइड क्रोम ब्राउजर। आप नीचे की जगह ऊपर वाले ऐप्स को लाना चाहते हो, ऊपर वाले की जगह नीचे को, तो इसके लिए आपको यहाँ क्लिक करना होगा और इस तरह से स्विच कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो दोनों ही एप्लीकेशन ऊपर की जगह नीचे, नीचे वाला ऊपर आ चुका है। किसी एक ऐप्स को ज़्यादा एरिया में यूज़ करने के लिए इस तरह से क्लिक कर दीजिए, तो एक ऐप्स को ज़्यादा एरिया में भी आप यूज़ कर पाओगे। तो सेम टाइम में दो ऐप्स को एक साथ एक्सेस इस फोन के अंदर बहुत आसानी से आप कर सकते हो। यहाँ फ्लोटिंग विंडो का भी सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है, इसके लिए प्रेस एंड होल्ड कर, कर लीजिए और इस आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पहले इसको क्लोज कर देते हैं, हम किसी और ऐप्स को ओपन करते हैं। अभी आप जैसे कि यूट्यूब को ओपन किए हुए हैं, अब इसको फ्लोटिंग विंडो में लाना चाहते हो तो इस आइकन पर क्लिक कीजिए, यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा पॉपअप विंडो। तो यहाँ पॉपअप पे हम जब क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो ये पॉपअप में आपका ओपन हो जाता है। इसका रिसाइज आप कर सकते हैं, देख सकते हैं पॉपअप में जा चुका है। इसको इस साइड रख सकते हैं, कहीं भी इसको रख सकते हैं। इस पर क्लिक करके इसको स्मॉल एंड लार्ज भी आप कर पाओगे। तो ये ऑप्शन आपको मिल जाएंगे इस फोन के अंदर। तो काफ़ी यूजफुल फीचर मिल जाते हैं आपको। इस फोन के कौन सा फीचर आपको बेस्ट लगा मुझे कमेंट करके जरूर से बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये तो कुछ इस फोन के यूजफुल फीचर जिनके बारे में आपको जान के काफी ज्यादा अच्छा लगा होगा। अगर फ्रेंड्स ऐसे ही फीचरों के बारे में और भी आप जानना चाहते हो इस फोन से रिलेटेड, तो नए नए अपडेट में ऐसे फीचर आपको मिलते रहते हैं और नए नए अपडेट में ऐसे फीचर ऐड भी किए जाते हैं। अगर आपको जानना है तो इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि नए नए अपडेट की आपको यहाँ पे जानकारी भी मिलेगी, कब कब फोन में अपडेट आने वाले हैं, उस अपडेट में क्या चेंज होने वाला है, क्या क्या आपको अपडेट करना चाहिए या नहीं, ये सब आपको इसी चैनल पर पता चलता रहेगा। आशा करते हैं फ्रेंड्स आपको ये वाला वीडियो काफी ज्यादा अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.